हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप? jai maa taro में आपका स्वागत है। jai maa taro आपका अपना टैरो। गाइस, jai maa taro की जनरल रीडिंग का टॉपिक है संडे स्पेशल, यानी कि radha Krishna जी के दिव्य संदेश। जहाँ लव, प्यार, मोहब्बत की बात आती है, वहाँ radha Krishna जी का नाम सबसे पहले आता है। तो गाइस, आप जिस भी divine को याद करते हो, बेशक उसी को देख के ये रीडिंग देख सकते हो। और ये रीडिंग जो भी प्यार के रिश्ते में है, मोहब्बत के रिश्ते में है, कोई भी देख सकता है। तो चलिए देखते हैं आज radha Krishna जी आपके लिए कौन से संदेश लेके आने वाले हैं लव के अकॉर्डिंग। <clears throat> दो लाइनें radha Krishna जी के नाम रीडिंग शुरू होने से पहले। रंग दे चुनरिया, रंग दे चुनरिया, शाम के रंग में रंग दे चुनरिया, ऐसी रंग दे रंग ना ही छूटे, धोबिया धोए चाहे सारी उमरिया, शाम के रंग में रंग दे चुनरिया। राधे कृष्ण। सबसे पहला कार्ड है द मून का कार्ड। तो गाइस, राधे राधे जी का कहना ये है कि अगर आप अपने रिश्ते के लिए परेशान हो, आपको दिक्कतों का सहना पड़ रहा है, बीच में और लोग इंटरफेयर कर रहे हैं, आपको कुछ समझ नहीं आ रहा, तो जल्दबाजी में कोई भी कदम मत उठाना। तहश में कहीं ये ना हो कि रिश्ते में तनाव ज़्यादा बढ़ जाए और वो लोग जीत जाएं जो आपके रिश्ते के हित में नहीं है। तो इसलिए आपको इस टाइम थोड़ा सा बड़े प्यार से स्लोली स्लोली इस रिश्ते को लेके चलना है। अगर हो सके तो थोड़े टाइम पे इनका ध्यान देना या इन चीज़ों पे सोचना बंद कर दीजिए, क्योंकि अभी जो टाइम है आपके फेवर में नहीं है। जिन लोगों के रिश्तों में ज़्यादा खटास है, ये कार्ड उन्हीं के लिए है। <clears throat> Radhe Radhe. King of pentacles. Radha Krishna ji का कहना है आपके पर्सन जो है काफ़ी बिजी रहते हैं, आप लोगों को लगता है, आप में से कुछ लोग ऐसे हैं जिनको लगता है कि पर्सन हमारी बात नहीं सुनते या हमें इग्नोर करते हैं, तो हो सकता है वो ज़्यादा काम में व्यस्त रहते हों या उनकी फाइनेंस या फैमिली की प्रॉब्लम्स हो। जब ऐसी कंडीशन में घिरे होते हैं तो हो सक वो इंसान टाइम नहीं दे पाता। इसलिए अपने अंदर नेगेटिव थॉट मत लाएं, ये चीज़ें आपका रिश्ता ख़राब कर सकती है। राधे कृष्णा। राधे राधे जी कह रहे हैं, आप लोग काफ़ी दिनों से आप अपने पर्सन के इंतज़ार में हो, आप बड़े इमोशनली उन पे स्टक हो, वेट कर रहे हो। हो सकता है वो कहीं दूर गए हों और ये भी हो सकता है आपसे थोड़ी नोक-झोंक हो गई हो। तो ये पर्सन किसी भी अच्छे ओकेजन में या कोई अच्छा सा दिन दे के आपके पास आ रहा है रिकन्सिलेशन यानी कि रीयूनियन करने, और बड़े प्यार से आपके रिश्ते की दोबारा से शुरुआत होगी। राधे कृष्ण। राधे राधे। आप में से कुछ लोग ऐसे हैं जो आपके अपने पर्सन के साथ रिश्ते में तो है, लेकिन उनकी फैमिली को लेके या उनके घर में कोई ऐसा इंसान है, आपको हरदम डर रहता है कि वो आपका रिश्ता ख़राब कर देगा। तो वो इंसान जो ख़राब कर देगा वो आपका डरना सही है। इसलिए रिश्ते में मैनिपुलेशन बिल्कुल मत करना और साथ में इमोशनली स्टक ज़्यादा नहीं रहना और चीज़ें जो है मैच्योरली हैंडल करना। इमेच्योर होके कोडिपेंडेंसी दिखाने से आपके रिश्ते में टेंशन और तनाव आ सकता है। राधे कृष्ण। राधे राधे। RadhaKrishna जी का कहना है कि आप में से कुछ लोग ऐसे हो, आप दिल के बहुत अच्छे हो, आपके अपने पर्सन के साथ काफ़ी प्यार करते हो, बहुत उनके इमोशनल स्टक हो और दिल के साफ हो, लेकिन कुछ महीनों से अपने पर्सन का वेट कर रहे हो और नेगेटिव, नेगेटिविटी आपके अंदर भरी हुई है। तो सबसे पहले पॉजिटिव बनिए, अपने आदत, अपने हालात सुधारिए, अपनी चीज़ों को सही रखिए, फिर उस पर्सन का वेट कीजिए। इतने नेगेटिव इंसान के पास अगर पर्सन आएंगे तो फिर नहीं रुकेंगे। सबसे पहले अपने आप से प्यार कीजिए, उसके बाद अपनी चीज़ों से। आपका प्यार सच्चा है, इसमें कोई शक नहीं है, लेकिन हालात अभी आपके फेवर में नहीं है, क्योंकि सबसे पहले आप अपने आप को पॉजिटिव बनाइए। बिना पॉजिटिव बने आपकी चीज़ें जो है ख़राब हो फिर से हो सकती है। राधे कृष्णा, राधे राधे। आप अपने पर्सन में कुछ, आप में से कुछ लोग हैं कि आप अपने पर्सन का वेट कर रहे हैं, काफ़ी पैशनेट हैं, आपके पास बहुत कुछ है, लेकिन आप अंदर से हिम्मत हार चुके हैं। अंदर से डरते हो कहीं ये रिश्ता मेरा ब्रेक ना हो जाए। कुछ ऐसे नेगेटिव लोग आपके आसपास हैं, आपको उनका हमेशा डर बना रहता है। तो radha Krishna जी कहते हैं आपको डरने की कोई ज़रूरत नहीं। अगर आपने प्यार किया है, उसको निभाया है, तो ये बहुत बड़ी बात है, क्योंकि हर एक के बस का नहीं है निभाना। तो अपने अंदर मैच्योरिटी लेके आइए, अपने अंदर हिम्मत लेके आइए, क्योंकि ये तो अगर ये रिश्ता जोड़ा है, इसकी तो ज़रूरत सबसे पहले है। राधे कृष्णा। आप में से कुछ लोग हैं अपने पर्सन का वेट कर रहे हैं, वो पर्सन आपसे मतलब ये है कि उन्होंने अपनी चीज़ों को ख़राब करके आपसे सेपरेशन फेस में है, लेकिन गाइस वो पर्सन अभी भी कोई एफर्ट लगाते हुए नहीं दिख रहे। सिर्फ चीज़ें अपनी भगवान के भरोसे उन्होंने रखी हुई है। अगर हो सकता है तो आप खुद एफर्ट लगाएं, तभी शायद हो सकता है कि आपकी चीज़ें आगे जाएं। राधे कृष्णा। आप एक स्पिरिचुअल इंसान हो, आप में से कुछ स्पिरिचुअल इंसान हो, आपको अच्छे बुरे की अच्छे से समझ है। दिल जो है आपका बहुत अच्छा है, लेकिन कभी-कभी कुछ गलतियां ऐसी हो जाती है जिससे आपको लगता है कि शायद रिश्ता ख़राब ना हो जाए, या आपको सामने वाला पर्सन जो है, जो आपका पार्टनर है, इन एंड आउट की कंडीशन में रहता है, तो आप अपने आने वाले फ्यूचर के लिए हमेशा कंफ्यूज रहती है। तो यहाँ radha Krishna जी यही कहते हैं, किसी से आपको एडवाइस लेने की ज़रूरत नहीं, आप स्पिरिचुअल हो, अच्छे बुरे की आपको अच्छी तरह समझ है, तो अपनी intuition से काम कीजिए। जो आपकी intuition कहती है वही करिए। अगर वो पर्सन आपको छल करता हुआ दिख रहा है तो अपनी हदें यहीं रोक दे, हदों से आगे ना जाए और अपने लिए एक फेवरेबल टाइम का इंतज़ार करे, तभी उस पर्सन के साथ आगे बढ़े। राधे कृष्णा। गाइस, राधे कृष्णा जी का कहना है आपके रिश्ते में जो है, हो सकता है आपके पर्सन के ऊपर या आपके ऊपर किसी ने कुछ ब्लैक मैजिक जैसा कर रखा है। आप लोग प्यार भी बहुत करते हो, पैशनेट भी बहुत हो, लेकिन रिश्ते में नेगेटिविटी बहुत है, तो इसलिए इसका एक ही इलाज है। क्या इलाज है? मैनिफेस्ट। अगर यहाँ कार्ड क्लियर करना है तो आपको मैनिफेस्ट करनी होगी अपने रिश्ते के लिए, ये नहीं कि पर्सन के लिए, अगर पर्सन पास में है तब भी मैनिफेस्ट अपने इस रिश्ते के लिए करनी होगी, तभी आपकी जो अंदर यहाँ नेगेटिविटी है वो कम होगी। राधे कृष्णा। जिस पर्सन का आप वेट कर रहे हो, आगे कुछ बात नहीं ले जा रहा, कमिटमेंट नहीं दे रहा, अब वो पर्सन जो है फुल पॉजिटिव वे से अपने रिश्ते के बारे में सोच रहे हैं, रिश्ते को आगे बढ़ाने के लिए सोच रहे हैं और रिश्ते में पूरी तरह ग्रोथ करेंगे। राधे कृष्णा। कुछ लोगों के पर्सन हो सकता है शहर सिटी से दूर हों, देश से, लेकिन ये पर्सन आपको बहुत मिस करते हैं, इनको आपकी बहुत याद आती है, ये मजबूरियों की वजह से वहाँ बंधे पड़े हैं। जो लोग सेपरेशन फेस में हैं तो radha Krishna जी कह रहे हैं उनके बंद रास्ते अब खुलने वाले हैं, क्योंकि पर्सन ने सोच लिया है कि जो चीज़ें बाउंड्री में डाली थी वो चीज़ें अब खुल जानी चाहिए। राधे कृष्णा।
कह रहे किसी चीज़ की हैप्पी एंडिंग हो तो सब कुछ एंडिंग ही होती है, अंत भला तो सब भला। हमें मिला है फोर ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड। तो radha Krishna जी कह रहे हैं जो लोग सेलिब्रेशन का इंतज़ार कर रहे हैं, मैरिज का इंतज़ार कर रहे हैं, एंगेजमेंट का इंतज़ार कर रहे हैं, जिनकी चीज़ें पोस्टपोन्स हो रही हैं, तो उनकी अब इंतज़ार ख़त्म होने वाला है, क्योंकि उन लोगों को अब लाइफ में खुशियाँ मिलने वाली है, सेलिब्रेशन आने वाला है, एक फैमिली मिलने वाली है, एक घर मिलने वाला है और एक प्यार मिलने वाला है जो बहुत सारे पैशनेट है और आपको बहुत अच्छे से रखेंगे। तो ये थे radha Krishna जी के दिव्य संदेश। आखिर में radha Krishna जी ये भी कहते हैं, लव का, प्यार का रिश्ता जो होता है बड़ा नाजुक होता है, मिनट मिनट में बात बात पे होपलेस मत हुआ कीजिए। उनका कहना ये भी है कि जब हम धरती पे आए तो इन चीज़ों से तो हम भी नहीं बच सके, तो ये सभी के साथ है। जब इंसान की जाति में है, थोड़ा सा अपने पे कंट्रोल रखो, थोड़ा हदों में रहो और चीज़ों को प्रैक्टिकल हैंडल करो। तो ये थे radha Krishna जी के दिव्य संदेश। अगर आपको पसंद आए हो तो लाइक शेयर कमेंट जरूर करना, साथ में चैनल को सब्सक्राइब भी और बेल आइकन तो ज़रूर प्रेस करना ताकि नेक्स्ट रीडिंग का नोटिफिकेशन पहुंचे आपके फ़ोन पर। अभी तक के लिए इतना ही, मिलूंगी नेक्स्ट रीडिंग में, तब तक के लिए god ब्लेस यू और राधे कृष्णा।